नमस्कार स्वागत आपका testbook.com में NPCIN यानि Nuclear Power Corporation of India Limited ने Trade Apprentice की पोस्ट के लिए एक recruitment notification रिलीज किया है और हम इसी recruit में notification के बारे में इस वीडियो के अंदर discuss करने वाले हैं तो आप notification के बारे में discuss करने हैं उससे पहले हम जाने हैं discussion के points यानि वो points जिन points पर हम इस पूरे वीडियो में discussion करेंगे तो सबसे पहले मैं आपको ताओंगा official website इसके बार हम जाने हैं वेकेंसी count, important dates, legibility criteria, salary structure और selection process और इन points को discuss करने के बार मैं आपको ले कर चलूँगा official notification पर जहांपर आप detail में discuss करेंगे इस notification के बारे में तो आईए शुरू करते हैं, npcilcarriers.co.in इस link या इस website पर विजिट करके आप जो notification है उसको चेक कर सकते हैं, यह NPCIL का carrier section है, यहाँ पर आपको notification मिल जाएगा, vacancies की बार करेंगे तो अलग net rate की मिलाकर total 250, 250 vacancies यहाँ पर निकलेंगी, 250 vacancies यहाँ पर रहने वाली हैं, 28 October 2021 जो है, उदर से registration स्टार्ट होगी और 15 November 2021 last date रहेगी, apply करनेगी, 28 October से लेके 15 November 2021 तक आप सक्लिए registration कर सकते हैं, age rate की बार करेंगे तो 14 से 24 साल, minimum मेज़ आपकी 14 साल है, मेज़ आपकी 24 साल, अगर आप 14 से 24 के age bracket में आते हैं, apply कर सकते हैं, educational qualification की बात करेंगे तो आप ITI pass होने चाहिए, अगर आप ITI pass है, relevant trade में आपका ITI certificate है, तो आप इसलिए apply कर सकते हैं, salary की और करेंगे, तो यहाँ पर stipend आपका लग लगे 7700 और 8800 555 रुपए आपका stipend रहेगा, किस eligibility पर कितना stipend मिलेगा, वो मैं आपको notification के अंदर बताऊंगा, selection process की बात करेंगे, तो आपने जो ITI में mark से obtained की होंगे, जो आपके ITI की number होंगे, उसके basis पर आपका एक merit list स्यार होगा, और वही selection का आधार होगा, और आप चलते हैं notification पर, तो अपनी स्कीन पर जो आप देख रहे हैं, ओफिशल notification है, देखिए NPCIL का, registration 28 October से शुरू होंगे, 15 November 2021, लास्ट डोट होगी, apply करने की, और इसमें देखिए vacancies की बार करेंगे, जर्ए गदेखिए टर्नर की 10 vacancyं, Constitution की 28, Welder की 21, electroniquer बीकेनिक की 15, instrument मेकेनिक की 13, Revelation and AC मेकेनिक की 16 वेकेनिक हैं, Carpenter की 14 vacancy हैं, Plumber की 15 vacancy हैं, pikeman की 15 vacancy हैं, Diesel मेकेनिक की 11, Machinist की 11 vacancy है, involvement की 15 vacancy हैं, Drotsman, Mechanical की 2 vacancy हैं, Drotsman, Stable की 1 vacancy हैं, Information and Communication Technology System Mint की 17 वेकेंसी है Computer Operator and Programming Assistant की 14 वेकेंसी है Stenographer English की 2 वेकेंसी है Stenographer Hindi की 1 वेकेंसी है Secretarial Assistant की 4 वेकेंसी है Housekeeper Institution की 3 वेकेंसी है Total आपका वेकेंसी काउंट है 250 250 वेकेंसी जहां पर आपकी होती है relevant trade ना आपने ITI क्या हो ITI के Certificate आपके पास होना चाहिए Training का जो duration है आपका वो रहेगा 1 साल का एक साल का training का duration आपका रहने वाला है 250 वेकेंसी हैं ITI Certificate 1 साल का training का duration रहेगा अब देखें आपर stipend क्या रहेगा तो जिन candidates ने 1 साल का ITI course किया है उनका 7,700 रुपे stipend रहेगा और जिन्होंने 2 साल का ITI के आए उनका 8,800 रुपे stipend रहेगा Age limit की बाद के बाद के रहेगा तो minimum में 14 साल और maximum में 14 साल रखी गई है Age quarterly cutoff date है 15 November 2021 यानि 15 November 2021 को जो आपकी age होगी वही आपकी final age मानी जाएगी और height देखें 137 cm, 137 cm minimum height है, minimum weight आपका 25.4 kg है और selection process का है आपके ITI की जो माक्स है उसके business पर आपका selection होने बाला है बाकी आपको कैसे क्या जानकारी है सारी इस notification दी होई है जो क्या आप चेक कर सकते हैं जो important points से इस notification के वो मैंने हैं आपको बता दिये हैं तो ये था NPCIL का recruitment notification एपरेंटिस की पोस्ट लिए है जिसमें टोटल 250 vacancies निकली हुई है और जब कोई नया recruitment notification रिलीज होता है या जब आप किसी exam की तयारी करते हैं तो उसकी तयारी के लिए सबसे important जो चीज़ है वो होती है mock test जितने ज़्यादा mock test देंगे उतनी आपकी तयारी बहतर होगी और mock test आपको मिलते हैं इस test book pass में इस एक pass के अंदर आप 420 से ज़्यादा exams की तयारी कर सकते हैं 27,000 से ज़्यादा mock test और अभी देखे प्ली फेस्ट द्माका चल रहा है यानि 399 की जगे आपको सिर्फ रुपीज 299 में की test book pass मिल रहा है और आपको 2 महिने के extra vanity मिल रही है यानि 12 की जगे 14 महिने का test book pass आपको मिल रहा है सिर्फ रुपीज 299 में और अगर आप मेरा coupon code by T5 यूज़ करते हैं प्रेड प्रेड लाइकन फूर लाइकन फुट रहा है